महानुभाव पंथ के संस्थापक सर्वज्ञ श्री चक्रधर स्वामी ने 800 साल पहले समाज को सत्य, अहिंसा और मानवता के मूल्य दिए हैं। इस विचारों की आज समय को जरूरत है। यह प्रतिपादन केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किया। वह 25 दिसंबर को nagpur जिले के पारशिवनी में दत्त टेकड़ी यात्रा महोत्सव में बोल रहे थे।
बारहवीं शताब्दी में श्री चक्रधर स्वामी ने समाज को जीवोद्धारक विचार दिए। वे आध्यात्मिक मूल्य आज भी जीवित है। पूरे महाराष्ट्र में आज भी तीन प्रतिशत लोग महानुभाव संप्रदाय के हैं। यह खुशी की बात है। मंदिर में आध्यात्मिक ऊर्जा मिलती है। इन्हें संरक्षित करने की आवश्यकता है। श्री चक्रधर स्वामी के चरण स्पर्श से महाराष्ट्र में 1650 तीर्थ स्थलों का निर्माण हुआ। यह एक ऐतिहासिक धरोहर है, उसे सुरक्षित रखना चाहिए। इस वक्त ज्ञानपीठ पर पूर्व मंत्री विधायक चंद्रशेखर बावनकुले, विधायक एडवोकेट आशीष जायसवाल, पूर्व विधायक मल्लिकार्जुन रेड्डी, पूर्व जिला परिषद सदस्य कमलाकर मेंघर, श्री दत्त सेवाभावी ट्रस्ट के अध्यक्ष सुधाकर मेंघर, हरिहर पांडे उपस्थित थे। गडकरी ने श्री दत्त मंदिर सेवाभावी ट्रस्ट की प्रशंसा की, जो धार्मिकता के साथ साथ कई सामाजिक गतिविधियों में अग्रणी है। गडकरी ने कहा कि संस्था ने 1990 से पहाड़ी पर एक छोटे से मंदिर को बदल दिया है। महानुभाव संप्रदाय की कशी श्री क्षेत्र रिद्धपुर में मातंग विहीर के समय मुझे धार्मिक सेवा करने का अवसर मिला, यह भाग्य की बात है। वह ऐतिहासिक कुआं आज भी सुरक्षित है। खुशी की बात है कि संप्रदाय के 1650 प्राचीन मंदिरों को संरक्षित करने का प्रयास किया जा रहा है। ट्रस्ट द्वारा श्री दत्त जयंती के अवसर पर श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन 16 दिसंबर को शुरू हुआ था। आचार्य महंत चिरडे बाबा ने 10 दिवसीय संगीत में गीता ज्ञान यज्ञ में जीवन मूल्यों का विश्लेषण किया। 10 दिनों में भक्ति में वातावरण में ज्ञान यज्ञ ग्रंथ डिंडी, दही हांडी, गोपाल कला, पंचअवतार उपहार, पालकी महाप्रसाद जैसे कार्यक्रम उत्साह के साथ मनाए गए। जिले की हजारों लोगों ने इस ज्ञान यज्ञ का लाभ उठाया। 30 साल पुराने मंदिर का जीर्णोद्धार का कलश रोहण समारोह 24 तारीख को साहित्यचार श्री बाबुल गांवकर बाबा, आचार्य श्री न्यायबास बाबा, महंत वाकीकर बाबा, महंत बांधकर बाबा, हरिहर पांडे सहित गणमान्य व्यक्तियों की उपस्थिति में हुआ। 10 दिवसीय कार्यक्रम में सांसद कृपाल तुमाने, मंत्री सुनील केदार इन्होंने भी उपस्थिति लगाई। कार्यक्रम का संचालन मंडल के सचिव जगदीश मोहन ने किया। अध्यक्ष सुधाकर मेंघर ने आभार व्यक्त किए। कार्यक्रम की सफलता के लिए कमलाकर मेंघर, कोषाध्यक्ष महंत कृष्णराज बाबा कपाटे, गंगाधर काकड़े, पांडुरंग मेंघर, दौलत खेरगड़े, रत्नाकर मेंघर, रविंद्र ठाकरे, संदीप मेंघर, राहुल मेंघर और युवा और महिला मंडली ने आयोजन की सफलता के लिए कड़ी मेहनत की। पारशिवनी से INBCN NEWS के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।